असलाम लेकूम आइम डॉक्टर फात्मा अमजद वरकिंग इस अ कंसल्टेंट डाइटेशन इन प्राइवेट हॉस्पिटल और आज असोसियेटेड विद मेरा आईक्यो स्मार्ट हेल्थ केर आज हम बात करेंगे मेंटल हेल्थ इशूस के बारे में और किस तरह से वह हमाई डाइट के साथ लिंग्ड है यह बहुत ही एक ट्रेंडिंग टॉपिक है आजकर क्योंकि वान आउट ओफ एवरी फाइव एडर्स जो हैं वह एक्सपिरियंस करें हैं मेंटल हेल्थ इशूस और मेंटल हेल्थ और हमारी फिजिकल हेल्थ यह दोनों एक दूसे के साथ अगर हमारी हमें कोई मेंटल प्रॉबलम है तो वह लीट करता है क्रॉनिक डिजीस की तरफ जाता है और जब यह दिवेलब हो जाती है तो वह इन रिटर्ण मेंटल हेल्थ इशूस को कि सिंटम्स को वर्शन करती हैं तो यह दोनों एक दूसरे के साथ लिंग देंग अब इ गर्शन करते हैं तो आपरिट को कार्या कि अइंटिंग हैबिट्स क्या है है उनको एक्टवर तरफ तरफ या मेडिकेशन दीजाती है तो डाइट का एक बहुत इंपॉर्टन रॉल है डाईट और मैंटल हेल्थ का एक बिक रिलेशन है किस तरह हैं किस तरह हैं आइग और प्रॉसेस्ट फूर्ड या एड़िट सूगर्स कम हैं तो आपकी मेंटल हेल्थ आटमेटिकली इंप्रूव होगी स्टडी यह बताती हैं कि जैसे वेस्टरं टाइट्स जो हैं उनमें हाई अकई है कॉंटện होता है एड़िटcknow का और प्रॉसेस्ट फूद भी ज़्यादा है तो औन में में मेंटल हेल्थ इशूस तो हेँऊ वो वह उस तरह तो हमारी depression, anxiety जो है, उसका level कम होगा, हमारी mental health इंप्रूव होगी. omega-3 fatty acids जो है, वो हमारी cognitive decline हो जाती है, अगर वो हमारे diet में जो है, वो lack कर रहे हो. इसी तरह अगर magnesium का देखा जाए, तो studies ये बताती है, कि जिन लोगों ने magnesium से trade supplements लिये थे, उनकी mental health इंप्रूव हुई थी, उनकी mental capacity इंप्रूव हुई थी. इस तरह zinc भी एक important role play करता है, और probiotics, everyone knows, are very beneficial for our health. और probiotics हम लेंगे, तो anxiety और depression रिडियूस होगा. Then coming to physical activity, exercise. Exercise का भी एक important role है mental health में. exercise करने से endorphins release होते हैं, जो कि hormones हैं, they keep us energetic रखते हैं, और they make us feel good. You can say happy hormones. तो वो release होते हैं exercise से, और वो ऐसे hormones release होगे, तो automatically हमारी mental health improve होगी. इसी तरह brain cells जो हैं, उनकी formation, new brain cells की formation होती है exercise से. तो ये चीज़े जो है healthy diet और exercise हमारे लिए बहुत important है. अगर हम चाहते हैं कि हमारी mental health improve हो, maintain हो, तो हमें healthy eating करनी है और wisely eating करनी है और good routine बिनानी है exercise की. अगर आपको कोई issue है mental health से related और आपके, या कोई eating disorder है और आप nutrition consultation बुक करना चाहते हैं, तो आप मेड IQ के थूब बुक कर सकते हैं. Thank you.